Top five best camera smartphones in the world 2024। किसे पता था अर्ली 2000s में जब कैमरे को as a extra feature add किया गया था मोबाइल फोन में, वो आने वाले टाइम में एक मेन प्रायोरिटी बन जाएगी किसी भी स्मार्टफोन के लिए। और कैमरा स्मार्टफोन का जो सबसे मेन एडवांटेज है ना, वो है उसकी पोर्टेबिलिटी और कैमरे की क्वालिटी। मतलब इतनी ज्यादा वैरायटी देखने को मिल जाती है इस छोटे से डिवाइस में, जिसकी वजह से अभी के टाइम पे pro photography, videography, vlogging या फिर सोशल मीडिया के लिए एक परफेक्ट चॉइस है। इवन आपको बहुत सारे पॉइंट एंड शूट कैमरे से अच्छी कैमरे की क्वालिटी देखने को मिल जाती है। तो अगर आप भी कोई ऐसा एक अल्टीमेट लेवल का फ्लैगशिप कैमरा स्मार्टफोन ढूंढ रहे हो तो आज की इस जबरदस्त वीडियो में आज आपको बताने वाला हूं दुनिया के पांच बेस्ट कैमरा स्मार्टफोन्स के बारे में, जिन्हें आप अभी 2024 में कंसिडर कर सकते हैं। तो बिना किसी देरी के इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और बात कर लेते हैं हमारे लिस्ट में नंबर फिफ्थ पे जो स्मार्टफोन आता है वो आता है वन प्लस की तरफ से Oneplus 12। दोस्तों वन प्लस अपने सुपर वैल्यू फॉर मनी वाली फ्लैगशिप स्पेसिफिकेशन और अग्रेसिव प्राइसिंग के लिए जाना जाता है। तो अगर आपको बजट फ्रेंडली या फिर अफोर्डेबल प्राइसिंग में एक अल्टीमेट लेवल का ऑलराउंडर स्मार्टफोन चाहिए जहां पर आपको बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस के साथ साथ टॉप नॉच लेवल के कैमरे की क्वालिटी और वन प्लस की ब्रांड वैल्यू भी देखने को मिल जाए, तो वन प्लस की तरफ से Oneplus 12 एक बहुत ही अच्छी चॉइस है। बात करें स्पेक्स की तो यहाँ पर आपको 6.82 इंचेस की क्वाड एच डी प्लस वाली 2K pro XDR display देखने को मिल जाती है, जो कि 120 एच के रिफ्रेश रेट पे वर्क करती है। 4500 नीट्स की पीक ब्राइटनेस देखने को मिल जाएगी। कॉर्निंग के गोरिल्ला ग्लास विक्टस 2 का सपोर्ट है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर और अलर्ट स्लाइडर का सपोर्ट भी मिल जाता है। यहाँ पर आपको क्वालकॉम की तरफ से स्नैपड्रैगन एट जेन थ्री वाला एक अल्टीमेट लेवल का फ्लैगशिप प्रोसेसर मिलने वाला है। स्मार्टफोन एंड्रॉइड 14 पे आता है, ऑक्सीजन ओएस 14 पे आपको वर्क करते हुए देखने को मिल जाएगा। 5400 एमएएच की एक बिग बैटरी भी दी गई जो कि 100 वोट के सुपर वुक चार्जिंग स्पीड पे वर्क करती है। बात करें कैमरे की तो बैक में आपको ट्रिपल कैमरा सपोर्ट मिलता है, जिसमें से प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का मिलता है। सोनी का L Y T eight zero eight Hasselblad वाला कैमरा दिया गया है, जो कि एक फोर जेन कैमरा है, जहां पर आपको ओ I S और ई I S का सपोर्ट मिल जाता है। दूसरा कैमरा 64 मेगापिक्सल का टेलीफोटो जूम लेंस है, ये एक ओमनी विजन सेंसर के साथ आता है, थ्री एक्स तक ऑप्टिकल जूम का सपोर्ट मिल जाएगा। और तीसरा कैमरा 48 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल शूटर है, सैमसंग का सेंसर यूज किया गया है। फ्रंट में आपको 32 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर मिल जाएगा। यहाँ पर आपको 8K तक की वीडियो 24 FPS पे रिकॉर्ड करने का ऑप्शन मिलता है, 4K तक की वीडियो 60 FPS पे रिकॉर्ड कर पाएंगे। उसके साथ साथ बहुत सारे फोटोग्राफिक मोड्स मिल जाते हैं। हेजल ब्लेड की ब्रांडिंग दी गई है, हेजल ब्लेड के बहुत सारे फोटोग्राफिक मोड्स हैं। डुअल स्टीरियो स्पीकर्स मिल जाते हैं डॉल्बी एटमॉस की तरफ से। L P D D R five S की रैम है, U F S four point O की स्टोरेज। और अगर फाइनली बात करें प्राइसिंग की तो स्मार्टफोन का twelve GB RAM plus two fifty six GB ROM वाला वेरिएंट आपको sixty four thousand nine hundred ninety nine rupees में मिल जाएगा। उसके बाद बात कर लेते हैं लिस्ट नंबर फोर पे जो स्मार्टफोन आता है वो आता है वीवो की तरफ से एक्स हंड्रेड प्रो। दोस्तों जो वीवो की जो एक्स सीरीज है ना, वो अपने बहुत ही अच्छे और तगड़े कैमरे की क्वालिटी के लिए जानी जाती है, जो कि सैमसंग और एप्पल के ऑलमोस्ट हाफ प्राइसिंग में आपको उसी के लेवल के कैमरे की क्वालिटी देती है। तो अगर आप भी अंडर वन लाख के प्राइसिंग में कोई सा एक जबरदस्त लेवल का कैमरा स्मार्टफोन ढूंढ रहे हैं तो वीवो की तरफ से एक्स वन हंड्रेड प्रो को आप एक बार जरूर कंसिडर कर सकते हैं। बात करें स्पेस की तो यहाँ पर आपको 6.78 इंचेस की कर्व्ड एज एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जो कि 120 एच के रिफ्रेश रेट पे वर्क करती है। 3000 निट्स तक की पीक ब्राइटनेस दी गई है। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाएगा। बैक में आपको वीगन लेदर वाला डिजाइन मिलता है।
बात करें प्रोसेसर की तो यहाँ पर आपको मीडियाटेक की तरफ से डायमेंसिटी 9300 वाला एक अल्टीमेट लेवल का फ्लैगशिप प्रोसेसर मिलता है, जिसकी परफॉर्मेंस आपको स्नैपड्रैगन 8 जेन 3 के आसपास मिल जाएगी। Smartphone out of the box Android पे आता है, फनटच 14 पे आपको वर्क करते हुए देखने को मिलेगा। 5400 mAh की बैटरी और 100 वोट का चार्जिंग सपोर्ट मिलता है। बात करें कैमरे की तो बैक में आपको ट्रिपल कैमरा सपोर्ट मिलता है, जिसमें से प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का है, जाइस का 1 इंच वाला IMX989 वाला सेंसर दिया गया है। दूसरा कैमरा आपको 50 मेगापिक्सल का टेलीफोटो जूम लेंस मिल जाता है, जहां पर OIS का सपोर्ट दिया गया है। सोनी का IMX758 वाला सेंसर है और तीसरा कैमरा भी 50 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल शूटर है, जहां पर IMX663 वाला सेंसर मिलता है। फ्रंट में भी 32 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर दिया गया है। स्मार्टफोन के मेन कैमरे में आपको 8K तक की वीडियो 24 FPS पे रिकॉर्ड करने का ऑप्शन मिलता है, 4K तक की वीडियो 60 FPS पे रिकॉर्ड कर पाएंगे। उसके साथ साथ मेन कैमरा आपको जाइस का 1 इंच वाला सेंसर मिल जाता है। जाइस की ब्रांडिंग है, बहुत सारे जाइस के कैमरा फीचर्स दिए गए हैं। एक्स एक्सिस लीनियर मोटर मिल जाती है, डुअल स्टीरियो स्पीकर्स भी दिए गए हैं, एक्सटेंडेड रैम का सपोर्ट है। और अगर फाइनली बात करें प्राइसिंग की तो करंटली इस स्मार्टफोन का sixteen GB RAM plus five hundred twelve GB ROM वाला वेरिएंट आपको मिलेगा eighty nine thousand nine hundred ninety nine rupees में। उसके बाद बात कर लेते हैं हमारे इस नंबर थर्ड पे जो स्मार्टफोन आता है वो आता है गूगल की तरफ से Pixel 8 pro। दोस्तों जो गूगल स्मार्टफोन ब्रांड है ना वो अपने dedicated camera smartphones, clean UI वाले स्टॉक एंड्रॉइड के यूजर एक्सपीरियंस और एआई रिलेटेड फीचर्स के लिए जाना जाता है। बात करें स्पेक्स की तो यहाँ पर आपको 6.7 इंचेस की फुल एचडी प्लस वाली एक ओलेड पैनल मिलती है जो कि 120 एच के रिफ्रेश रेट पे वर्क करती है। 2400 नीट्स की पिक ब्राइटनेस मिल जाएगी। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है, कॉर्निंग के गोरिल्ला ग्लास विक्टस का सपोर्ट भी है। बात करें प्रोसेसर की तो यहाँ पर आपको गूगल की तरफ से टेंसर जी थ्री चिप मिल जाती है। सिक्योरिटी के लिए टाइटन एम टू चिप को यूज किया गया है। यहाँ पर आपको 7 साल तक के मेजर ओएस अपडेट्स मिल जाएंगे। 5050 mAh की बैटरी दी गई जो कि 30 वोट के चार्जिंग स्पीड को सपोर्ट करती है। बात करें कैमरे की तो यहाँ पर आपको ट्रिपल कैमरा सपोर्ट मिलता है, जिसमें से प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का है, अपर्चर f1.6 का है। दूसरा कैमरा 48 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल शूटर है, जहां पर आपको अपर्चर 1.9 का मिल जाएगा। और तीसरा कैमरा 48 मेगापिक्सल का 5x telephoto zoom lens मिल जाता है, जहां पर आपको 30x तक डिजिटली जूम का ऑप्शन मिलता है और अपर्चर 2.8 का दिया गया है। फ्रंट में आपको 10.5 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर मिल जाएगा। स्मार्टफोन के मेन कैमरे और सेल्फी कैमरे दोनों से ही आपको 4K at 60 FPS पे रिकॉर्ड करने का ऑप्शन मिल जाता है। उसके साथ साथ 4K तक की वीडियोस आप टाइम लैप्स और सिनेमेटिक मोड में भी रिकॉर्ड कर पाएंगे। गूगल का स्मार्टफोन है तो यहाँ पर आपको कैमरे की क्वालिटी और बहुत सारे कैमरा फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। डुअल स्टीरियो स्पीकर्स मिल जाएंगे, I P sixty eight का सर्टिफिकेशन है। और अगर फाइनली बात करें प्राइसिंग की तो स्मार्टफोन का twelve G B RAM plus one twenty eight G B ROM वाला वेरिएंट आपको मिल जाएगा one lakh six thousand nine hundred ninety nine rupees में। उसके बाद बात कर लेते हैं हमारे इस नंबर सेकंड पे जो स्मार्टफोन आता है वो आता है एप्पल की तरफ से Iphone 15 pro max. तो दोस्तों अगर आपको इस साल का one of the best camera smartphone चाहिए तो नो डाउट एप्पल की तरफ से Iphone 15 pro max एक बहुत ही अच्छी चॉइस है, इसे आप जरूर कंसिडर कर सकते हैं। बात करें स्पेक्स की तो यहाँ पर आपको 6.7 इंचेस की super retina X D R true tone panel देखने को मिल जाती है जो कि 120 एच के रिफ्रेश रेट पे वर्क करती है। यहाँ पर आपको 2000 नीट्स तक की पिक ब्राइटनेस मिल जाएगी। फ्रंट में सिरेमिक शील्ड का यूज किया गया है।
इस बार स्मार्टफोन में आपको टाइटेनियम का डिजाइन मिल जाता है, फेस आईडी का सपोर्ट भी दिया गया है। बात करें प्रोसेसर की तो यहाँ पर आपको एप्पल की तरफ से ए सेवनटीन प्रो चिप देखने को मिल जाती है। स्मार्टफोन iOS 17 पे वर्क करता है। 4422 mAh की बैटरी है जो कि 27 वोट के चार्जिंग स्पीड को सपोर्ट करती है। बात करें कैमरे की तो यहाँ पर आपको बैक में ट्रिपल कैमरा सपोर्ट मिलता है, जिसमें से प्राइमरी कैमरा 48 मेगापिक्सल का है, जहां पर आपको तीन फोकल लेंस का ऑप्शन मिल जाएगा। दूसरा कैमरा 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल शूटर है। तीसरा कैमरा 12 मेगापिक्सल का टेलीफोटो जूम लेंस है, जहां पर आपको 5x तक ऑप्टिकली जूम का ऑप्शन मिलता है और 30x तक डिजिटली जूम कर पाएंगे। फ्रंट में भी आपको 12 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर मिल जाएगा। यहाँ पर आपको स्मार्टफोन के फ्रंट एंड बैक दोनों ही कैमरे से 4K तक की वीडियो 60 FPS पे रिकॉर्ड करने का ऑप्शन मिलता है। उसके साथ साथ सिनेमेटिक मोड, एक्शन मोड और एप्पल प्रो रो जैसे फोटोग्राफिक मोड्स मिल जाते हैं। अगर आप एक ट्रू कैमरा सेंट्रिक स्मार्टफोन ढूंढ रहे हैं जहां पर आपको फोटोज में नेचुरल कलर्स देखने को मिल जाए, बहुत ही अच्छी कैमरे की क्वालिटी हो, तो नो डाउट एप्पल की तरफ से 15 प्रो मैक्स के साथ आप जरूर जा सकते हैं। और अगर फाइनली बात करें प्राइसिंग की तो करंटली स्मार्टफोन का eight G B RAM plus two fifty six G B ROM वाला वेरिएंट आपको मिल जाएगा one lakh fifty nine thousand nine hundred ninety nine rupees में, जो कि एक सुपर प्रीमियम प्राइसिंग के साथ आता है। अगर आपको प्राइसिंग थोड़ी सी ज्यादा लग रही है या फिर आपको स्मॉल फॉर्म फैक्टर के साथ आने वाला स्मार्टफोन चाहिए तो आप 15 प्रो के साथ भी जा सकते हैं, जो कि वन लाख थर्टी से थर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास मिल जाएगा। उसके बाद फाइनली बात कर लेते हैं हमारी लिस्ट नंबर वन पे जो स्मार्टफोन आता है वो आता है सैमसंग की तरफ से Galaxy S24 ultra. Samsung अपने स्मार्टफोन को साल के फर्स्ट क्वार्टर में लॉन्च करता है और दूसरे स्मार्टफोन के लिए एक बेंचमार्क सेट कर देता है, चाहे बात करें in terms of camera, in terms of performance और ओवरऑल एक स्पेसिफिकेशन के। बात करें स्पेक्स की तो यहाँ पर आपको 6.78 इंचेस की क्वाड एचडी प्लस वाली डायनेमिक एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जो कि 120 एच के रिफ्रेश रेट पे वर्क करती है। 2600 निट्स की पीक ब्राइटनेस मिल जाएगी, ultrasonic in display fingerprint scanner मिल जाएगा, टाइटेनियम के फ्रेमिंग मिल जाती है। बात करें प्रोसेसर की तो यहाँ पर आपको क्वालकॉम की तरफ से स्नैपड्रैगन एट जेन थ्री वाला एक अल्टीमेट लेवल का फ्लैगशिप प्रोसेसर मिलता है। स्मार्टफोन एंड्रॉइड 14 पे आता है, वन you आई 6.1 पे आपको वर्क करते हुए देखने को मिल जाएगा। सबसे अच्छी बात, इस बार आपको एस ट्वेंटी फोर अल्ट्रा में सात साल के मेजर ओएस अपडेट्स मिलने वाले हैं। फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी और फोर्टी फाइव वोट का चार्जिंग सपोर्ट भी दिया गया है। बात करें कैमरे की तो बैक में आपको क्वाड कैमरा सपोर्ट मिलता है। प्राइमरी कैमरा 200 मेगापिक्सल का है, दूसरा कैमरा 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, तीसरा कैमरा ऑल न्यू 50 मेगापिक्सल का 5x zoom lens है, जहां पर आपको इन सेंसर 10x तक का जूम मिलता है और 10 मेगापिक्सल का पुराना वाला 3x optical zoom वाला लेंस मिलता है। फ्रंट में आपको 12 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर मिल जाता है। यहाँ पर आपको 8K तक की वीडियोस 30 FPS पर रिकॉर्ड करने का ऑप्शन मिल जाता है। 1x, 2x, 3x, 5x और 10x तक ऑप्टिकली जूम का ऑप्शन है और 100x तक डिजिटली जूम का ऑप्शन मिल जाता है। सैमसंग के स्मार्टफोन हो तो कैमरे की क्वालिटी बहुत ही अच्छी देखने को मिल जाती है। उसके साथ साथ एप्पल ने इस बार बहुत सारे एआई रिलेटेड फीचर्स को भी इंक्लूड किया है, जिसे इस वीडियो में अगर बात करने लगे तो वीडियो बहुत ही बड़ी हो जाएगी।
बाकी ओवरऑल कैमरे की क्वालिटी बहुत ही अच्छी देखने को मिल जाती है। उसके साथ साथ सैमसंग के नॉच सिक्योरिटी मिल जाएगी, एस पेन का सपोर्ट दिया गया है, I P sixty eight का सर्टिफिकेशन है, L P D D R four S की रैम है, U F S four point O की स्टोरेज है। और अगर फाइनली बात करें प्राइसिंग की तो करंटली स्मार्टफोन का twelve GB RAM plus five hundred twelve GB ROM वाला वेरिएंट आपको one lakh thirty nine thousand nine hundred ninety nine rupees में मिल जाएगा। तो दोस्तों ये तो थे दुनिया के 5 बेस्ट कैमरा स्मार्टफोन जो कि आपको 2024 में देखने को मिल जाएंगे। आप अपने यूजर्स के अकॉर्डिंग, कंपनी के अकॉर्डिंग किसी भी स्मार्टफोन के साथ जा सकते हैं। बाकी दोस्तों आज की इस जबरदस्त वीडियो के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूं आपको मेरी ये वीडियो पसंद आ रही होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो hit like, share and subscribe. मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।